नमस्कार, जय हिंद दोस्तों। दोस्तों Bssc का प्रैक्टिस सेट आपका डेली बेस पे करवाया जा रहा है। अभी देखेंगे तो रुक्मिणी प्रकाशन का और उसके बाद रेप्टेरिया और ज्ञान बिंदु का तीन जो है आपका सेट जो कि कंटिन्यू बेस पे चलाया जा रहा है, ठीक है। इसमें आप देखेंगे दोस्तों, इसमें आपका चौबीस प्रैक्टिस सेट दिया गया है और आज हम देखने वाले हैं सेट नंबर चौदह देखने वाले हैं। इसके पहले का जो है हमारा तेरह प्रैक्टिस सेट अपलोड है, अगर आप उसको नहीं देखे हैं तो देख लीजिएगा, मैंने जो है प्रॉपर इसका जो है प्लेलिस्ट बना दिया है। दोस्तों इसका जो है वॉल्यूम टू भी आ गया है, तो इसको इसको समाप्त करने के बाद जो है आपका वॉल्यूम टू भी हम करवा देंगे। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो ये रहा हमारा टेस्ट सीरीज नंबर आपका फोर्टीन है, ठीक है। चलिए पहला हमारा प्रश्न क्या है बोला देख लेते हैं। देखिए पहला प्रश्न है कि भारत के संविधान का कौन सा भाग वित्त, संपत्ति, अनुबंध और मुकदमे यानी सूट से संबंधित है। देखिए इसका सही आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, भाग बारह जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। बात कर लेते हैं दोस्तों, आप सभी को पता है कि भाग नौ, भाग नौ हमारा कौन से से संबंधित है। भाग नौ जो हमारा पंचायती राज का उल्लेख जो है भाग नौ में है। और भाग दस में देख लेते हैं तो अनुसूचित और जनजातीय क्षेत्र का जो है वर्णन है अनुच्छेद सॉरी भाग दस में, ठीक है। तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम के अनुच्छेद दो सौ तिरालीस एच के अनुसार किसी राज्य के विधानमंडल निम्न निधि से पंचायतों को सहायता अनुदान देने का प्रावधान कर सकता है। तो देखिए इसका सही आंसर हमारा हो जाएगा राज्य के संचित निधि हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है दूसरे का हमारा सी सही आंसर हो जाएगा, ठीक है, राज्य के संचित निधि। म्यांमार की आधिकारिक भाषा क्या है? देखिए म्यांमार की आधिकारिक भाषा आप देखेंगे तो ये आपका बर्मी हो जाएगा। क्या लिखा गया है? बर्मी, है ना। तो तीसरे का आंसर हमारा यहाँ पे बी सही आंसर हो जाएगा। देखिए म्यांमार की राजधानी आपका हो जाएगा नेपीदा होगा। क्या होगा? नेपीदा। म्यांमार को स्वर्ण पैगोडा का देश भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन जो है असत्य यानी हमारा गलत कौन सा है? देखिए इसमें देखेंगे तो ना तो एक गलत है और ना ही दो, दोनों सही हमारा दिया गया है। बोला कि पंचवर्षीय योजनाओं के लक्ष्य समृद्धि, आधुनिकीकरण, आत्मनिर्भरता तथा जो है समानता थे। दूसरा हमारा कि समिति संसाधनों के कारण जो है प्रत्येक योजना में पृथक लक्ष्यों का निर्धारण जो है किया जाता है या फिर किया गया है। तो आंसर हमारा यहाँ पे दोनों सही है। निम्नलिखित में से किस सुल्तान ने सती प्रथा को रोकने का प्रयास किया है? देखिए आराम से ऑप्शन देखेंगे उसके बाद आंसर करेंगे। इसका सही आंसर देखेंगे तो मोहम्मद बिन तुगलक हो जाएगा, ऑप्शन नंबर हमारा डी होगा। देखिए अकबर एवं पुर्तगाली गवर्नर अल्बुकर्क ने भी सती प्रथा को रोकने का प्रयास किया था। बात करेंगे अलाउद्दीन खिलजी के बारे में। देखिए अलाउद्दीन खिलजी आप अच्छे से याद रखिएगा, इसने जो है बाजार नियंत्रण व्यवस्था को जो है लागू किया था। जो यहाँ पर दिया गया है फिरोज शाह तुगलक, है ना। तो फिरोज शाह तुगलक को सल्तनतकालीन अकबर भी कहा जाता है। तुलसीदास ने रामचरितमानस किसके शासनकाल में लिखी है?
इसका सही आंसर देखेंगे तो ये आपका अकबर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है सी सही हो जाएगा। तुलसीदास अकबर के समकालीन थे। अकबर के काल को हिंदी साहित्य का स्वर्ण काल भी कहा जाता है और जहांगीर के काल को चित्रकला का स्वर्ण काल कहा जाता है। दोनों आप याद रखेंगे, यहाँ से क्वेश्चन आता है। निम्नलिखित में से किस मुगल शासक ने संगीत और नृत्य पर प्रतिबंध लगाया था? संगीत और नृत्य पर प्रतिबंध लगाया था तो ये आपका हो जाएगा औरंगजेब होगा। क्या होगा? औरंगजेब। ऑप्शन नंबर जो है सेवेंथ का हमारा सी सही होगा। देखिए भारतीय शास्त्रीय संगीत पर फारसी में सबसे अधिक पुस्तकें जो है औरंगजेब के ही शासनकाल में लिखा गया है। कहाँ पर प्राप्त अशोक के अभिलेख यानी स्तंभ के निचले भाग में मयूर का चिन्ह जो है अंकित है। मयूर का चिन्ह जो है दोस्तों आपका अंकित है, तो देखेंगे ये आपको हो जाएगा लौरिया नंदगढ़ हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है आठवें का सी होगा। देखिए अशोक के इतिहास की संपूर्ण जानकारी हमें उनके अभिलेखों से मिलता है, ठीक है। अब तक अशोक के करीब 40 अभिलेख जो है प्राप्त हुए हैं, 40 अभिलेख। भारत में मुद्रा आपूर्ति की स्थिति के संबंध में कहा जाता है, यानी कहा जा सकता है क्या? देखिए जनता के पास मुद्रा बैंकों में जमा से, जमा से कम है, है ना, तो ऑप्शन नंबर जो है नाइन्थ का हमारा ए सही आंसर हो जाएगा। मुद्रा का मुख्य उद्देश्य विनिमय के साधन और मूल्य का मापक है। चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन क्या है, देखिए आगे हमारा क्वेश्चन देखें, क्वेश्चन नंबर टेन बोला कि विकास केंद्र उपागम किस योजना के अंतर्गत अपनाया गया था? किस योजना के अंतर्गत अपनाया गया था? तो यह हो जाएगा आपका चतुर्थ पंचवर्षीय योजना हो जाएगा, ऑप्शन नंबर क्या होगा तो डी सही आंसर हो जाएगा। देखिए चतुर्थ पंचवर्षीय योजना का समय कब से कब तक रहा है, तो वर्ष उन्नीस सौ उनहत्तर से लेकर के चौहत्तर जो है इसका अवधि माना जाता है। अगला कि जो वन चक्रवातों के अवरोधों का कार्य करते हैं वे वन कौन से हैं? वे वन कौन से हैं? तो देखिए आपको हो जाएगा मैंग्रोव वन, ऑप्शन नंबर जो है सी होगा। देखिए मैंग्रोव वन समुद्र तटीय क्षेत्रों के जो कि लवणीय भागों में पाया जाता है। आगे क्वेश्चन है कि पाटलिपुत्र को पालीब्रोथा किसने कहा था? पाटलिपुत्र को पालीब्रोथा किसने कहा था? तो ये कहा गया था मेगास्थनीज के द्वारा, जो कि ऑप्शन नंबर जो है बारह का हमारा सी सही हो जाएगा। देखिए सेल्यूकस निकेटर का राजदूत कौन था? तो मेगास्थनीज, जो कि चंद्र, चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में राजदूत बनकर के आया हुआ था। चंद्रग्रहण के दौरान चंद्रमा पर पड़ने वाली पृथ्वी की छाया को कितने भागों में बांटा गया है? कितने भागों में बांटा गया है? तो ये तीन भागों में बांटा गया है, जिससे आपका हो जाएगा अम्बा, पैतम्परा और एटम्परा, ठीक है। अम्बरा, पेटम्परा, उसके बाद एटम्परा, तीनों को याद रखिएगा। बोला कि शिक्षा, शिक्षा ही वर्धा योजना कब, शिक्षा की वर्धा योजना जो है कब लाया गया था? तो ये कब लाया गया था बताइएगा। तो ये हो जाएगा वर्ष उन्नीस सौ सैंतीस में लाया गया था। ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे बी होगा। क्या होगा? वर्ष उन्नीस सौ सैंतीस।
अंतर्राष्ट्रीय ग्रामीण महिला दिवस कब मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय ग्रामीण महिला दिवस कब मनाते हैं? तो ये मनाते हैं पंद्रह अक्टूबर को। कब मनाते हैं दोस्तों? पंद्रह अक्टूबर को। ऑप्शन नंबर जो है डी सही आंसर हो जाएगा। देखिए 24 अक्टूबर को क्या मनाते हैं? तो यूएन की स्थापना दिवस मनाते हैं। उसके बाद 31 अक्टूबर को मनाते हैं इंदिरा गांधी के पुण्यतिथि और राष्ट्रीय एकता दिवस के रूप में भी हम 31 अक्टूबर को मनाते हैं। एक हमारा दिया गया है 14 अक्टूबर, है ना, तो विश्व मानक दिवस के रूप में जो है 14 अक्टूबर को मनाते हैं। अगला है कि बोध गया के महाबोधि मंदिर का निर्माण किस काल में हुआ था? तो ये कौन से काल में हुआ था? तो देखिए ये आपका गुप्त वंश के शासन काल में या फिर गुप्त वंश के काल में हुआ था। ऑप्शन नंबर सी होगा। योजना आयोग के स्थान पर नीति आयोग का गठन कब हुआ था? वेरी इंपॉर्टेंट। देखिए 2015 सभी को पता है, लेकिन डेट आपको एकदम क्लियर याद होना चाहिए। डेट हमारा जो है 1 जनवरी 2015 को, है ना, तो ऑप्शन नंबर जो है 17 का हमारा ए होगा। अब बताइएगा कि नीति आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? तो प्रधानमंत्री होते हैं। और उपाध्यक्ष की बात करते हैं तो अभी प्रेजेंट टाइम में देखेंगे तो श्री सुमन के बेरी हैं। दोस्तों उससे पहले आप सभी को बता दें, देखिए Bihar SSC inter level practice set आपका डेली सुबह सात बजे कराया जाता है। अगर आपको ज्वाइन होना है, सेट लगाना है, ये रहा WhatsApp number eight seven five six five four six five double three. आप इसे जो है Bihar SSC inter level लिख करके मैसेज कर दीजिए, आपको प्रॉपर जानकारी मिल जाएगा। बोला कि हदीस है एक क्या? देखिए हदीस आप देखेंगे तो ये एक प्रकार से इनमें से ऑप्शन के अकॉर्डिंग देखेंगे तो हमारा इनमें से कोई भी नहीं है। देखिए हदीस समझ लेते हैं। हदीस देखेंगे दोस्तों तो मोहम्मद साहब के कथनों और उनके जीवन से संबंधित घटनाओं का संग्रह है हदीस, ठीक है। वर्ण व्यवस्था से संबंधित पुरुष सूक्त मूलतः निम्न में से किससे किसमें पाया जाता था बताइएगा, किसने आ, किसमें पाया जाता है? तो इसका सही आंसर देखेंगे तो ये आपका ऋग्वेद हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो है 19 का सी होगा। क्या होगा? ऋग्वेद, ठीक है। अथर्ववेद लौकिक साहित्य है, सामवेद संगीत की पुस्तक है, ठीक है। अगला है कि बहमनी राज्य की प्रथम राजधानी निम्नलिखित में से कौन सी थी? देखिए प्रथम राजधानी आप देखेंगे तो ये आपको हो जाएगा गुलबर्गा होगा। क्या होगा? गुलबर्गा। ऑप्शन नंबर हमारा बी होगा। अगला कि मेरियाना गर्त डैश में स्थित है। देखिए मेरियाना गर्त की बात कर लेते हैं तो ये आपको प्रशांत महासागर में देखने को मिलता है। ऑप्शन नंबर हमारा डी होगा। मेरियाना गर्त यानी इसको चैलेंजर चैलेंजर गर्त यानी विश्व का सबसे गहरा गर्त भी कहते हैं। इसकी जो गहराई है ग्यारह हजार बाईस मीटर है इसकी गहराई। प्रशांत महासागर की आकृति जो है किसका मतलब कैसा होता है? तो आपका त्रिभुजाकार होता है। पुरुषों के उन्नीस सौ तिरासी के विश्व कप क्रिकेट फाइनल में मैन ऑफ द मैच निम्नलिखित में से किसे घोषित किया गया था?
इसका सही आंसर हो जाएगा मोहिंदर अमरनाथ। क्या होगा? मोहिंदर अमरनाथ। ऑप्शन नंबर जो है 22 का हमारा बी सही आंसर हो जाएगा, मोहिंदर अमरनाथ। भारत में प्रथम न्यूक्लियर ऊर्जा स्टेशन की स्थापना कहाँ पर हुई है? देखिए जो इसकी स्थापना है ये आपका तारापुर में हुआ है। ऑप्शन नंबर जो है तेईस का हमारा सी होगा। भारत का प्रथम न्यूक्लियर रिएक्टर की स्थापना दोस्तों देखा जाए तो उन्नीस सौ छप्पन में अप्सरा के नाम से किया गया था, उन्नीस सौ छप्पन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बिहार के प्रथम निर्दलीय मुख्यमंत्री कौन थे? निर्दलीय मुख्यमंत्री देखिए ये आपका हो जाएगा महामाया प्रसाद सिन्हा। ऑप्शन नंबर जो है चौबीस का ए सही उत्तर हो जाएगा। बिहार के प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे बताइएगा? श्री कृष्ण सिंह थे। कौन थे? श्री कृष्ण सिंह। ये क्वेश्चन हमें ऐसा आता है। एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना किस वर्ष में किया गया था? तो कौन से वर्ष में किया गया था? तो ये आपका वर्ष सत्रह सौ चौरासी में किया गया था। ऑप्शन नंबर जो है पच्चीस का हमारा सी होगा। देखिए एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना विलियम जोन्स के द्वारा किया गया था, तो ये आप पॉइंट को अच्छे से याद रखेंगे। संविधान के निम्नांकित में से किस प्रावधान के अंतर्गत भारतीय संसद को नया राज्य बनाने का अधिकार है? भारतीय संसद को एक नया राज्य बनाने का अधिकार है, तो यह हो जाएगा अनुच्छेद तीन होगा। क्या होगा? अनुच्छेद तीन। ऑप्शन नंबर जो है छब्बीस का सी सही आंसर हो जाएगा। फीफा विश्व कप 2026 का आयोजन कहां पर किया जाएगा? देखिए ये जो आपका किया जाएगा यूएसए, कनाडा, मैक्सिको, है ना, तो आप इसको अच्छे से याद रखिएगा, भूलिएगा नहीं। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में मानव के दुर्व्यापार और बलात् श्रम को रोकने का प्रयास जो है किया गया है? तो इसका देखिए सही आंसर आप देखेंगे तो 28 का हमारा हो जाएगा अनुच्छेद 23 हो जाएगा। क्या होगा? अनुच्छेद 23। अनुच्छेद 24 में आप देखेंगे तो 14 वर्ष तक के बालकों को जोखिम वाले काम पर नहीं लगाया जा सकता है। अनुच्छेद 25 की बात कर लेते हैं तो स्वच्छता से किसी भी धर्म को अपनाने से संबंधित आपका यहाँ पे जो है स्वतंत्रता मिलता है। अनुच्छेद जैसे 28 की बात कर लेते हैं तो सार्वजनिक शिक्षण संस्थान में धर्म विशेष की शिक्षा नहीं देने की संबंधित है आपका अनुच्छेद 28 में। संघीय संसद की निम्न अथवा लोकप्रिय सदन आप किसे संबोधित करेंगे या फिर करते हैं? देखिए यह हो जाएगा लोकसभा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर हमारा डी होगा। देखिए उच्च सदन किसे कहते हैं? तो राज्यसभा को कहते हैं। राज्यसभा की बात करते हैं तो राज्यसभा को दोस्तों कभी भी जो है विघटित नहीं किया जा सकता है, याद रखिएगा आप सभी लोग। भारत के वे पहले उपराष्ट्रपति जिनकी कार्यकाल के दौरान मृत्यु हुई थी वो कौन थे? देखिए इसका सही आंसर देखेंगे तो कृष्णकांत, ऑप्शन नंबर जो है हमारा तीस का जो है ए सही आंसर हो जाएगा कृष्णकांत। ठीक है, जुलाई 2023 में संयुक्त अरब अमीरात में आयोजित चौंतीसवें अंतर्राष्ट्रीय जीव विज्ञान ओलंपियाड 2023 में भारत ने कौन सा स्थान जो है हासिल किया है? तो भारत ने देखा जाएगा तो आपका पहला स्थान जो है हासिल किया है, ऑप्शन नंबर जो है ए होगा। देखिए इस ओलंपियाड में भारत और सिंगापुर ने पहला स्थान प्राप्त किया है।
अगला है, निम्न में से कौन पंचायती राज व्यवस्था को संवैधानिक दर्जा जो है प्रदान करता है? संवैधानिक दर्जा प्रदान करता है। तो देखिए इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बत्तीस का ए हो जाएगा ग्यारहवें पंचवर्षीय योजना। देखिए तिहत्तरवां संविधान संशोधन के द्वारा ग्यारहवीं अनुसूची को जोड़ा गया और अनुच्छेद दो सौ तिरालीस से लेकर के तिरालीस ण तक ण तक जो है आधार पर पंचायती राज को जो है संवैधानिक दर्जा प्राप्त या फिर दर्जा दिया गया है। भारत के आर्थिक नियोजन के क्षेत्र में एक शोषणविहीन समाज की स्थापना को उद्देश्य से किसने सर्वोदय योजना जो है शुरू किया है या फिर प्रस्तुत किया है? देखिए इसका सही आंसर देखेंगे तो जयप्रकाश नारायण, ऑप्शन नंबर जो है तैंतीस का हमारा ए सही उत्तर होगा। बात करेंगे वर्ष 1950 में। देखिए वर्ष 1950 में सर्वोदय योजना का जो है प्रारंभ जयप्रकाश नारायण के द्वारा किया गया था, तो आप याद रख सकते हैं वर्ष 1950 में सर्वोदय योजना की जो है शुरुआत किया गया था। 21 अप्रैल को कौन सा दिवस जो है मनाया जाता है? 21 अप्रैल को। देखिए 21 अप्रैल को मनाते हैं सिविल सेवा दिवस। क्या मनाते हैं? सिविल सेवा दिवस, ठीक है। और पृथ्वी दिवस दोस्तों कब मनाते हैं? तो 22 अप्रैल के दिन मनाते हैं। पंचायती राज दिवस अगर हम देख लेते हैं तो 24 अप्रैल के दिन मनाते हैं। विश्व विरासत दिवस अगर हम देखें तो 18 अप्रैल के दिन मनाते हैं। अब बोला कि पूर्ण पूर्ण स्पर्धा में कीमत का लेन देन आप किसे मानते हैं? कीमत का लेन देन आप देखेंगे तो ये हो जाएगा फर्म होगा। क्या होगा? Firm, option number A. निम्नलिखित में से भूटान की मुद्रा क्या है? देखिए भूटान की मुद्रा आप देखेंगे तो ये हो जाएगा नगुलट्रम हो जाएगा, ऑप्शन नंबर हमारा जो है 36 का डी होगा। नेपाल का राजधानी काठमांडू रुपया है। बांग्लादेश की बात कर लेते हैं तो इसका आपका ढाका हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हमारा है उस राजा का नाम जो खिलजी वंश से संबंधित नहीं था। देखिए इसका सही आंसर देखेंगे तो मलिक कपूर नहीं था, बाकी जलालुद्दीन खिलजी, मुबारक खां, उसके बाद अलाउद्दीन। चलिए आगे हमारा क्वेश्चन क्या है देख लेते हैं। अंग्रेजों ने किसके ढालने की टकसाल सर्वप्रथम जो है कहाँ पर स्थापित किया था? जो इसका स्थापना ही अब कलकत्ता में किया गया था, ऑप्शन नंबर जो है अड़तीस का हमारा डी होगा। देखिए इसको समझ लेते हैं अच्छे तरीके से कि भारत का आधुनिक आधुनिकतम टकसाल जो है नोएडा में उन्नीस सौ नवासी में जो है स्थापित किया गया था। भारत के उस राज्य का नाम बताइए जहां जंगली गधों का एकमात्र अभ्यारण्य जो है स्थित है। तो यह तो आपको पता है, ये आपको गुजरात में है, जो कि ऑप्शन नंबर हमारा क्या हो जाएगा बी। गिर राष्ट्रीय उद्यान गुजरात में आपको देखने को मिलता है। राष्ट्रमंडलीय या फिर राष्ट्रमंडल खेल 2022 पदक तालिका में भारत कुल कितने पदक के साथ चौथा स्थान पर प्राप्त किया है? देखिए इसका सही आंसर देखेंगे तो ये आपका इकसठ हो जाएगा, ऑप्शन नंबर हमारा सी सही होगा। अरावली पर्वत श्रृंखला निम्नलिखित में से किस राज्य में जो है अवस्थित नहीं है? तो किस राज्य में अवस्थित नहीं है? देखिए पंजाब में नहीं है दोस्तों, बाकी गुजरात में है, राजस्थान में है और हरियाणा में जो है आपको यहाँ पे देखने को मिलता है।
बोला कि लोक से लोक लेखा समिति अपनी वार्षिक रिपोर्ट किसे पेश करती है? अपनी वार्षिक रिपोर्ट जो है किसे पेश करती है? तो लोकसभा अध्यक्ष को करती है। ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। देखिए लोक लेखा समिति में देखा है तो बाईस सदस्य होते हैं, जिसमें से आपका उसका अध्यक्ष कौन होता है? तो विपक्षी पार्टी के नेता होते हैं। भारतीय यानी किस भारतीय राज्य में ईसाई जनसंख्या का जो प्रतिशत है उच्चतम है? तो ये आपको देखने को मिलता है मिजोरम में। कहाँ पे? मिजोरम। ऑप्शन नंबर जो है तिरालीस का हमारा सी सही आंसर हो जाएगा। पहले पे हिंदू आता है 79.8 परसेंट, दूसरे पे हमारा मुस्लिम आता है 14.2 परसेंट, फिर आपका ईसाई 2.3 परसेंट, सिख आपका आता है 1.7 परसेंट, बौद्ध 0.7 परसेंट, जैन 0.4 परसेंट। ठीक है, तो ये सब आपको अच्छे से याद होना चाहिए। भारत के संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद पाकिस्तान के कुछ प्रवासियों की नागरिकता के अधिकारों से जो है संबंधित है? देखिए इसका सही आंसर आप देखेंगे तो अनुच्छेद सात हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है ए सही आंसर हो जाएगा। अनुच्छेद पाँच में क्या है? देखिए अनुच्छेद पाँच में संविधान के प्रारंभ पर नागरिकता का वर्णन किया गया है। अनुच्छेद छह में देखेंगे तो पाकिस्तान से पाकिस्तान से भारत को प्रव्रजन करने वाले कुछ व्यक्तियों के नागरिकता के अधिकार का जो है वर्णन किया गया है। किस नागरिक सम्मान की आकृति पीप, पीपल के पत्ते के समान होता है? तो ये तो सभी को पता है। इसका सही आंसर हमारा जो है पैंतालीस का हो जाएगा भारत रत्न। ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे डी सही आंसर हो जाएगा भारत रत्न। ब्रिटिश सरकार द्वारा भारत में मार्ले मिंटो सुधार की घोषणा किस वर्ष में किया गया था? देखिए मार्ले मिंटो सुधार आप देखेंगे तो ये आपका हो जाएगा वर्ष 1909 में। क्या होगा? वर्ष 1909 में। ऑप्शन नंबर जो है हमारा सी होगा। देखिए लॉर्ड मिंटो जो है वायसराय तथा जॉन मार्ले भारत सचिव था। नवनिर्मित संसद भवन में कुल कितने सांसद को बैठने की क्षमता, जो आपका नया संसद भवन बना है इसमें पूछ रहा है कि कितने सांसदों को बैठने की क्षमता यहाँ पे है, तो बारह सौ पचहत्तर यहाँ पे। ऑप्शन नंबर हमारा जो है पैंतालीस सॉरी सैंतालीस का जो है हमारे यहाँ पे डी सही हो जाएगा। हाल ही में भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण ने किस राज्य के समुद्री क्षेत्र से एकत्र किए गए तलछट एंड तलछट के नमूनों में दुर्लभ धातु वेनेडियम की खोज जो है किया गया है? तो ये हो जाएगा आपका गुजरात होगा। ऑप्शन नंबर जो है 48 का सी हो जाएगा। 20 सितंबर 2023 को गणेश चतुर्थी के अगले दिन पारंपरिक रूप से नुआखाई उत्सव जो है कहाँ पर मनाया गया है? देखिए नुआखाई महोत्सव देखेंगे तो ये आपको उड़ीसा में मनाया गया है। ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे उनचास का डी सही हो जाएगा। 31 मार्च 2023 को नाटो संगठन का नया इक्कीसवां सदस्य राष्ट्र कौन बना है?
बताइएगा। देखिए ये आपका हो जाएगा फिनलैंड बना है दोस्तों, ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे सी सही होगा। नाटो का मुख्यालय कहाँ पर है? तो आपको पता है नाटो का मुख्यालय आपको ब्रुसेल्स यानी बेल्जियम में स्थित है, ठीक है। नाटो की स्थापना के समय संस्थापक सदस्य देशों की बात कर लेते हैं तो Belgium, Canada, Canada, America, Denmark, France, Iceland, Italy, Norway, UK, Netherland, Italy, पुर्तगाल जैसे प्रमुख देश जो है इसमें शामिल थे, ठीक है, शामिल हैं अभी फिलहाल में। कांच को गहरा नीला रंग किससे जो है मिलता है? तो ये किससे मिलता है? तो कोबाल्ट ऑक्साइड हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है हमारा ए सही आंसर होगा। नेक्स्ट है कि दूध को कुछ देर खुले में रखे जाने पर उसका स्वाद खट्टा हो जाता है, यह किसके बनने के कारण होता है? देखिए ये हो जाएगा लैक्टिक अम्ल हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे ए सही आंसर होगा। वायुमंडल में ओजोन परत के हास्य के लिए निम्नलिखित में से कौन सा रासायनिक जो है द्रव उत्तरदायी है? तो कौन सा रासायनिक द्रव जो है आपका दोस्तों उत्तरदायी है? तो इसका सही आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे सी क्लोरोफ्लोरो कार्बन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर हमारे यहाँ पे सी सही आंसर हो जाएगा। पुस्तक जादू नाम जावेद अख्तर एक सफर के लेखक कौन है? देखिए ये आपको हो जाएगा अरविंद मंडलोई, ऑप्शन नंबर हमारा जो है चौवन का डी होगा। मानव में मुख्य नाइट्रोजनी अवशिष्ट कौन सा है? कौन सा है बताइएगा। तो देखिए ये आपको देखने को मिलता है यूरिया, ऑप्शन नंबर हमारा बी सही होगा, यूरिया। निम्नलिखित में से किसे फुल्स गोल्ड के रूप में जो है जाना जाता है? फुल्स गोल्ड के रूप में हम जानते हैं तो यह हो जाएगा F E S two, F E S two option number C. खाद्य श्रृंखला में किसी जीव की विशिष्ट स्थिति क्या कहलाती है? विशिष्ट स्थिति अगर आप देखेंगे तो यह हो जाएगा पोषी स्तर होगा। क्या होगा? पोषी स्तर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। अगला कि थैलोसीमिया एक आनुवांशिक बीमारी है, यह किसको जो है प्रभावित करती है? यह किसको जो है प्रभावित करती है? तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा रुधिर होगा। क्या होगा? रुधिर, ऑप्शन नंबर ए सही होगा। बोला कि असमान वेग और एक समान त्वरण के साथ चल रहे पिंड को पिंड के लिए है, है ना। तो इसका आंसर आप देखेंगे तो 59 का हमारा हो जाएगा वेग समय ग्राफ रेखिक होता है, तो ऑप्शन नंबर आप देखेंगे तो 59 का हमारा डी होगा। जल का वैद्युत अपघटन डैश का एक जो है उदाहरण है, यानी किसका एक एग्जाम्पल पूछ रहा है बताइएगा। देखिए इसका सही उत्तर हो जाएगा वी वियोजन अभिक्रिया होगा, वियोजन अभिक्रिया हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी होगा। ध्वनि की आवृत्ति तरंग दैर्ध्य है ना, तो इसके चाल के बारे में पूछ रहा है, इसका संबंध किससे है? इसका आंसर आप कमेंट में बताइएगा, वैसे जान लीजिए इसका आंसर हमारे यहाँ पे डी हो जाएगा। अब देखिए सुमेलित करके बताना है सूची एक को जो है सूची दो में, चलिए इसको देख लेते हैं। देखिए हाइड्रोलिक दाब का सिद्धांत आप देखेंगे तो ये आपका हो जाएगा पास्कल। गति के जड़त्व का सिद्धांत आप देखेंगे तो ये आपका गैलीलियो हो जाएगा, ठीक है। सौर प्रणाली का हिलियोसेंट्रिक सिद्धांत आप देखेंगे तो ये हो जाएगा कॉपरनिकस, ठीक है। और गुरुत्वाकर्षण का सार्वत्रिक नियम देखेंगे तो ये आपका न्यूटन आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट हमारा है, ये भी आपका मिलान ही करके बताना है। चलिए इसको भी अच्छे से मिला लेते हैं। देखिए फर्मी जो है दोस्तों, एक फर्मी आप देखेंगे तो 10 के पावर माइनस पंद्रह मीटर हो जाएगा, ठीक है। एंगस्ट्रॉम देखेंगे तो 10 के पावर माइनस दस मीटर हो जाएगा, ठीक है। और प्रकाश वर्ष जो है आपका नौ दशमलव चार छः गुणे दस के पावर पंद्रह मीटर। पारसेक आप देखेंगे तो आपका दूसरे में जाएगा। ऑप्शन आप अपने हिसाब से मिला लीजिएगा। बोला कि कार्नोटाइट किसका अयस्क है? जो आपका कार्नोटाइट है ये आपका यूरेनियम का अयस्क है। किसका है? यूरेनियम का। Option number D. निम्नलिखित में से संतृप्त वसा अम्ल छांटिए। संतृप्त वसा अम्ल आप देखेंगे तो देखिए एसिटिक एसिड हो जाएगा, उसके बाद पॉमिटिक एसिड, यानी आप बोल सकते हैं ए और बी हमारा आंसर हो जाएगा। बोला कि पंप्स है क्या? देखिए पंप्स आप देखेंगे तो इसका सही आंसर हमारा हो जाएगा विषाणु द्वारा उत्पन्न रोग होगा। ऑप्शन नंबर हमारा जो है छाछठ का सी होगा। आगे है सूची एक को जो है सूची दो मिलान करके बताना है, तो चलिए इसको मिलाते हैं। देखिए सर्दी आप देखेंगे तो ये आपका विषाणु यानी वायरस की वजह से होता है, ठीक है, वायरस। उसके बाद फाइलेरिया जो है आपका परजीवी कृमि होगा। मलेरिया बात कर लेते हैं तो ये आपका परजीवी प्रोटोजोआ हो जाएगा। और आंत ज्वर की बात करते हैं तो ये आपका बैक्टीरिया होगा। आगे हमारा है कि अंतरिक्ष यान में ऑक्सीजन की आपूर्ति के लिए प्रयुक्त किए जाने वाले एक कोशिकीय शैवाल का नाम क्या है? तो एक कोशिकीय शैवाल का नाम देखेंगे तो ये आपका हो जाएगा क्लोरेला हो जाएगा, ऑप्शन नंबर हमारा सी होगा। कैल्शियम कार्बाइड पर पानी गिराने से उत्पन्न गैस होती है, उत्पन्न गैस होती है, देखिए ये आपका हो जाएगा एसिटिलीन होगा, ऑप्शन नंबर हमारा डी सही आंसर हो जाएगा। कुछ ऑटोमोबाइल्स में पीले रंग के अतिरिक्त हेडलाइट क्यों लगे होते हैं? तो हेडलाइट क्यों लगे होते हैं? देखिए पीला प्रकाश कुहरे को भेद देता है तथा कुहरे भरी रात में मार्ग को जो है प्रकाशित करता है। तो आंसर हमारा जो है सेवेंटी का सी सही आंसर हो जाएगा। पोर्टलैंड सीमेंट के प्रमुख संगठनों में शामिल है, तो देखिए इसका सही उत्तर हो जाएगा लाइम, सिलिका और एलुमिना। ऑप्शन नंबर हमारा जो है सेवेंटी वन का डी हो जाएगा। आगे के इंसुलिन स्रावित तो होती है, देखिए इंसुलिन की बात कर लेते हैं तो यह हो जाएगा पैंक्रियाज यानी अग्न्याशय में, ऑप्शन नंबर ए सही होगा। अवतल लेंस के मुख्य फोकस पर मिलती हुई प्रतीत होने वाली प्रकाश किरण अपरदन के बाद डैश निकलेगी, है ना। तो इसका आंसर आप क्या हो बताएंगे बताइएगा। तो मुख्य अक्ष के समानांतर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। मेंडलीफ की आवर्त सारणी में निम्नलिखित समूहों में से किस तत्व समूह के बाद में तालिका में जगह जो है मिली है? देखिए इसका आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी जो है सही उत्तर हो जाएगा। आखिरी प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस धातु में सर्वाधिक विद्युत जो है संग्राहकता होती है? देखिए इसका उत्तर देखेंगे तो ये आपका चांदी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। दोस्तों हमारा सेट जो है यहीं पर समाप्त हो जाता है। इसके बाद देखेंगे तो मैथ का प्रश्न है, उसके बाद आपका रीजनिंग का प्रश्न है। आराम से आप देखेंगे तो पूरा 150 क्वेश्चन का सेट आपको मिलेगा, आंसर की वगैरह सब है।
सॉल्यूशन भी दिया गया है, आराम से आप यहाँ पे देखिए मैथ्स का भी आराम से आप मैथ रीजनिंग जो भी आपका क्वेश्चन फंस रहा है तो आराम से इसको मैथ रीजनिंग के तौर पर भी बना सकते हैं। चलिए आज के लिए इतना ही, जय हिंद।